स्वागत आपका न्यूस बाइसकोप में मैं हूँ आपके साथ पल्लवी बिहार के मुखे मंतरी इतिश कुमार का आज जनता दर्बार है जनता दर्बार में मुखे मंतरी विभिन विभागो की समस्याओं को सुनेंगे और उसका अंदे स्पोर्ट समधान करेंगे बताते चले कि मुखे मंतरी के जनता दर्बार में राज भर से लोग अपनी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंचते हैं बिहार के मुखे मंतरी नितिश कुमार का आज जनता दर्बार है जनता दर्बार में मुखे मंतरी विभिन विभागो की समस्याओं को सुनेंगे और उनका on the spot समधान करेंगे बताते चले कि मुख्यमंत्री के जनता दर्बार में राजभ़ से लोग अपनी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंसते हैं मुख्यमंत्री नितिश कुमार की जनता दर्बार आज लोगों की समस्याओं का करेंगे और उनका on the spot समधान विभिन जगों से लोग अपनी समस्याओं को लेकर जनता दर्बार में पहुंसते हैं नितिश दर्बार में आज on the spot होगा समस्याओं का समधान अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ राजिव जो चुके राजिव बताएंगे कि आज नितिश कुमार की जनता दर्बार है बहुत दिनों बाद जनता दर्बार लगाया जा रहा है मुखमंतरी समधान यात्रा पर निकले हुए थे और समधान यात्रा के समापती के बाद फिर से जनता दर्बार के शुरुवात हो चुकी है हर एक सोंबार को इसकी जनता दर्बार लगती है मुखमंतरी की और इसमें जो भी सुनवाई के होते हैं लोग जो इरेश्टेशन करा के अगर पहुंचते हैं और उनमें लोगों की बाते सुनी जाती हैं समस्या जो भी रहती है जमीन से जुड़ी हुई या तमाम जो सिक्षा जो भी सम्बंदे जिससे हुई तो उसको लेकर सुनवाई कारेकरम जनता दर्बार लगाते हैं उसमें भाग के कि वहां जन प्रतिनीधी रहते हैं फिर से अधिकारी रहते हैं और तमाम जो भी समस्या होती है ततकाल तुरत प्रभाव से उसको सुना जाता है और करवाईKनि समधानी यातरा पर भी मुखमंतरि हर एक जिलों में पहुँचे हां जाकर समधानी यातरा नीकाले तमाम समस्याएं भी सुने लेकिन उन्मा ये वहाँ गय थे कि इसले कि वहाँ की समस्या क्या है और लोगों की समस्या लग लग तरके की होते हैं किसी की जमीन विवाद होता है तो किसी का नौकरी से समद्ने तुमामें से चीजे होती है जो समधान यात्रा में लोगों से मिलने में नहीं हो पाती है तो जनता दर्बार इसलिए मुक्र मंत्रे हर एक सोंबार को सप्ताह में लगाते हैं और इसी क्रम में लोग वहां पहुँचेंगे बहुत दिनों के बाहर लगबग दो महिने के अंतराल लग रहा है कि इसके बाद जनता दर्बार लग रहा है और समस्या सुने के लिए मंत्री आज जनता दर्बार लगाएंगे और तो लोगों को उनसे रूबरू होंगे और उनके समस्याओं को सुनेंगे जी बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारियों के लिए